जिला मुख्यले से लगे हुए लालबर्रा जन्व पंचायत के अंतरगर्थ आने वाले गर्रा पंचायत में वैभाव विसेन ने अपने निकर्तम प्रतिद्वन्दी बाल कृष्ण दिविविदी से 405 मदों से जिद्दज की है आठ जुलाई को हुए तीसरे चरण के चुनाओ के दोरान गर्रा पंचायत में भी मददान हुए और तैस समय में मदगन्ना सुरुकी गई इस दोरान मदगन्ना के पहले चरण से ही वैभाव विसेन ने अपने प्रतिद्वन्दी बाल कृष्ण दिविविदी पर बड़त बनाई रखी थी और चुनाओ परिनाम के अंध में वैभाव विसेन ने 405 मतों से जिद्दज की आपको बता दे कि जिले के भीतर गर्रा पंचायत का चुनाओ सबसे ज़्यादा हाई प्रोफाल चुनाओ के रुप में लोगों के बीच में चर्शा का विसे बन गया था इस बात की बानगी है कि चुनाओ परिचार के अंधिम दिन 6 जुलाई को सरपंच परित्याशी वैभाव विसेन के घर में आपकार की टीम ने शराब मिलने की शिकायत पर 6 वामार कारवाई भी की थी लेकिन उन्हें इस कारवाई के दोराव शराव या फिर अन्या नशिला पधार्त नहीं मिल पाया था इसके एक दिन बाद मतलब 7 जुलाई को मद्दान के पूरो ग्राम पंचायत के लगभग देड सिकड़ा लोग इस बात के शिकायत लेकर आये थे कि उन्हें मद्दान के लिए धंकी दी जारी है इसके बाद यहां चुनाओ और भी अधिक रोचक और चर्चा और सुर्कियों का विसे बन गया था इसकारण 8 जुलाई को जैसे ही तीन बजे मद्दान समाब्थ हुआ तो लालवर्रा बालाखाट के साथ ही जिले के अन्य अस्थानों के लोगों के नजरे गर्रा चुनाओ परिनाम पर लग गई और हर कोई एक दूसरी से मोबाईल फोन के माध्यम से इस बात की जैनकारी लेने में लग गए कि आकिरकार गर्रा में हो क्या रहा है किसके पक्ष में चुनाओ परिनाम जा रहा है गर्रा पंचायत में पाल क्रिष्न दिवेदी और वैवविसेन के बीच सीधी डख कर थी जिस कारण अन्य प्रत्याश्री के होने चुनाओ में उसके प्रभाव या फिर ओटो के गुना भाग का कोई तीर्चागरित नहीं था इसलिए भी यह चुनाओ और अधिक रोचक ब